बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with sehar। आज की video class 8 के लिए है, chapter 13 है algebraic identities and exercise 13a है। क्वेश्चन इसका फर्स्ट स्टार्ट करते हैं, find the cubes of x plus 3। ठीक है, फर्स्ट पार्ट है इसका। अब क्यूब का बेसिकली मतलब होता है कोई भी यहाँ पे वैल्यू मौजूद हो तो उसकी पावर जो है होल में क्या हो, 3। स्क्वायर को हम कहते हैं 2, यानी कि उसकी पावर जो होती है 2 होती है, लेकिन जो क्यूब होता है उसे हम बोलते हैं पावर में 3। अंडरस्टैंड, ये चीज़ आपने बिल्कुल ध्यान से समझ लेनी है। तो यहाँ पे अब मैं फार्मूलाज मेंशन कर देती हूँ। एक फार्मूला यहाँ पे बेसिकली यूज़ होगा, ठीक है, और उसको हम यहाँ पे मेंशन भी कर देते हैं। सबसे पहले तो आप क्या करें, क्वेश्चन को एज अ सोल्यूशन निकलें। फॉर्मूला क्या होता है क्यूब का, अगर हमारे पास दो वैल्यूज़ प्लस हो रही हों, डिफरेंट वैल्यूज वेरिएबल की फॉर्म में हो और वो प्लस हो रही हो, तो हम क्या करते हैं, उसका क्यूब किस तरीके से लेते हैं। फर्स्ट का क्यूब, ठीक है, प्लस सेकंड का क्यूब। जैसे हम स्केयरिंग करते थे ना, फर्स्ट का स्क्वायर प्लस सेकंड का स्क्वायर, इसी तरीके से हमने इसको भी लेके चलना है, फर्स्ट का क्यूब प्लस सेकंड का क्यूब। अब सेंटर से हमने ले लेना है प्लस, ठीक है, यहाँ आ जाएगा प्लस 3 फॉर्मूले का, जैसे हम 2 फॉर्मूले का लगाते थे इसी तरीके से हमने 3 फॉर्मूले का ही लगाना है, ठीक है। फर्स्ट का क्यूब प्लस सेकंड का क्यूब प्लस 3 फॉर्मूले का, first and second without any power, यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड का प्रोडक्ट आपने लिख देना है और साथ ही साथ एक एक्स्ट्रा काम ये करना है कि आपने इस सारे वाले पार्ट को उठाकर लिख देना है विदाउट दिस पावर, ठीक है। इतनी बात आपने क्लियर कर लेनी है और इस फॉर्मूले को अच्छे तरीके से समझ लेना है, तभी आप जो है वो इसको सॉल्व कर पाएंगे। अच्छा, इसका जो नेक्स्ट वर्जन है, यानी कि इसको अगर हम एक और तरीके से भी ड्राइव कर सकते हैं, किस तरीके से कि आप थ्री ए को लो और उसको ए से मल्टीप्लाई कर दो, फिर जो है वो बी के साथ, फिर इस तरीके से ना आपकी मेन जो होगी वो 4 टर्म्स बन जाएंगी। अभी बेसिकली आपकी कितनी टर्म्स बन रही हैं, 1 2, ये मेन है, ठीक है, एंड 3। लेकिन जब आप मल्टीप्लाई कर लोगे, मैं यहाँ पे वो भी मेंशन कर देती हूँ, प्लस थ्री ए स्क्वायर बी, यानी कि जब मैं थ्री को थ्री ए बी को ए से मल्टीप्लाई करूंगी तो हमारे पास आएगा plus 3 as it is, A और ए बिल्कुल सेम है, तो अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस सेम हो और मल्टीप्लाई हो रहे हो तो हम उनकी पावर्स को क्या कर देते हैं, ऐड। अब इसकी पावर भी 1, इसकी पावर भी 1, मिलकर क्या हो जाएंगी 2, और बी एज इट इज, ठीक है। अब इसको मैं करूंगी दूसरे वाले के साथ भी multiply, plus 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 three A और बी भी सेम है तो ये भी क्या हो जाएगा, according to exponential rule power में 2 आ जाएगा, एंड बी क्यूब। अब आपकी मर्जी आप ये कर लो, आपकी मर्जी आप ये कर लो, ठीक है, ये डिपेंड करता है क्वेश्चन हमारे पास गिवन है वो किस तरीके से है। अब आप सिंपली लिखोगे यहाँ पे taking cube of वैल्यू x+3, हमने इसी का क्यूब फाइंड करना ना, तो हमें पता है कि कोई भी वैल्यू अगर हमारे पास मौजूद है आपने उसका होल का, अ, क्यूब लिख देना, यानी कि होल की पावर लिख देनी है 3, ठीक है। ये चीज़ हमने कर दी, तो इस क्यूब की फॉर्म को रिलेट कर देना इस फॉर्मूले से, ठीक है। अब मैं आपको बता देती हूँ कैसे कैसे किया, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे समझाया कि फार्मूला किस तरीके से आया, फर्स्ट का क्यूब प्लस सेकंड का क्यूब प्लस 3 फार्मूले का फर्स्ट एंड सेकंड प्रोडक्ट, फिर इनटू ब्रैकेट में आ जाएगा ए प्लस बी। तो सेम आप ये भी यही प्रोसेस करते हुए इसको ओपन कर सकते हैं। कैसे हम सबसे पहले करेंगे, फर्स्ट का क्यूब है तो फर्स्ट हमारे पास एक्स है तो आप लिखोगे फर्स्ट का क्यूब, फिर प्लस सेकंड का क्यूब, तो आप थोड़ी सी स्पेस छोड़ के यहाँ पे सेकंड जो हमारे पास 3 मौजूद है ना उसका आपने क्यूब ले लेना, यानी कि उसकी पावर ले लेनी है 3। अब हम ये वाला काम करेंगे, ये जो सेंटर में आपको नजर आ रहा है मेन काम, प्लस यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे भी प्लस है, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे भी हम लगाएंगे प्लस। 3 फॉर्मूले का फर्स्ट एंड सेकंड का प्रोडक्ट, 3 फॉर्मूले का, ये 3 फॉर्मूले का है, ये फर्स्ट और ये सेकंड है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट एंड सेकंड। मैं ये काम ब्रैकेट में कर रही हूँ, यहाँ पे दोनों वेरिएबल थे इसलिए इश्यू नहीं हुआ, इसीलिए हमने इनको एज इट इज लिख दिया। बट यहाँ पे हमारे पास एक न्यूमेरिक डाटा है, एक वेरिएबल है, इसलिए मैंने इनको ब्रैकेट में क्लोज कर दिया। तो ये हो गई ये प्रोडक्ट। अब मेन काम हमारे पास क्या है, ए प्लस बी, यानी कि जो ब्रैकेट आपको नीचे नजर आ रही है ना पावर के, वो आपने उठा के इसके साथ लिख देनी है विद प्रोडक्ट। तो x प्लस थ्री जो नीचे आपको नजर आ रही है आपने वो लिख दी। तो क्या करेंगे, सिंपली ओपन कर लेंगे। बेसिकली ना ये वाला फॉर्मूला ज्यादा यूज होता है, इसको हमने खुद से मल्टीप्लाई करके, अभी बेसिक चीजें हैं ना, तो हम इसको खुद से मल्टीप्लाई करके ये फॉर्म बना सकते हैं, ठीक है। तो हम इसी तरीके से करेंगे। मैं ब्रैकेट इसकी, अ, खत्म कर रही हूँ। प्लस अब आपने पहले बाहर वाली वैल्यू को देख लेना है, अभी मैं इसको नहीं छेड़ रही, इसको एज इट इज रहने दे रही हूँ और इनको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। दो वैल्यूज जो हैं वो न्यूमेरिक हैं तो हम इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। थ्री थ्री ज़ा नाइन, एक वेरिएबल है तो एज इट इज आ जाएगा, एक्स प्लस थ्री ये भी एज इट इज आ गया, प्लस थ्री की पावर थ्री, मुझे थ्री को कितने टाइम मल्टीप्लाई करना है, ऑब्वियसली थ्री टाइम, ठीक है। इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि आप थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करो, नो, इसका मतलब है कि आप थ्री को कितने टाइम मल्टीप्लाई करो, थ्री टाइम। थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। इस ब्रैकेट को भी सॉल्व कर लेते हैं। जैसे मैंने ये फॉर्मूला सॉल्व किया था ना, फॉर्मूला सॉल्व करने के बाद फिर से एक ड्राइव फार्मूला आ गया, आप इसको भी फर्दर सॉल्व करेंगे और करने के बाद ही आपका एग्जैक्ट आंसर आएगा। ये हमारे पास x cube as it is, क्योंकि ये सॉल्व आउट हो गया इसलिए हम इसको, अ, जो है वो एज इट इज रहने देंगे। प्लस अब ये प्लस नाइन एक्स ने पहले एक्स से मल्टीप्लाई होना है और फिर किससे होना है, थ्री के साथ, तो प्लस नाइन एक्स मल्टीप्लाई होगा एक्स के साथ, प्लस प्लस यहाँ पे कोई साइन नहीं तो प्लस का साइन ऑब्वियसली मौजूद होता है, प्लस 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 आ गया, ठीक है। यहाँ पे अब एक्स के साथ कोई कोफिशिएंट नहीं है तो हमें पता है यहाँ पे एक्स वन मौजूद है, नाइन वन ज़ा नाइन, एक्स और एक्स जब मल्टीप्लाई होंगे तो हमें पता है कि अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस सेम हो और वो मल्टीप्लाई हो रही हो तो हम उनकी पावर्स को क्या कर देते हैं, ऐड। तो यहाँ पे एक्स वन मौजूद था और यहाँ पे भी एक्स वन मौजूद था। पावर अगर ना हो तो हमें पता होता है कि उसके ऊपर क्या है, वन।
अब इसी तरीके से प्लस नाइन एक्स को मैं मल्टीप्लाई करूँगी प्लस थ्री के साथ, plus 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 nine three ज़ार twenty seven and x as it is, because अंदर जो है वो एक एक्स वाला हमने यूज़ कर लिया, सॉल्व कर लिया, और दूसरे टर्म के में कोई भी वेरिएबल मौजूद नहीं था तो वो एज इट इज़ आ जाएगा, प्लस ट्वेंटी सेवन। तो ये हमारे पास अरेंज्ड वैल्यू मौजूद है, हमें इसको अरेंज करने की भी ज़रूरत नहीं है। एक्स क्यूब है, एक्स स्क्वायर एक्स है और सिंपल एक्स जीरो है या एक्स नॉट है। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। इसका पार्ट है ए प्लस फोर बी, तो हम सिंपली क्या करेंगे, क्वेश्चन को एज अ सोल्यूशन लिख लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर्मूला लिख लेते हैं। फॉर्मूला बेसिकली क्या है हमारे पास, सेम वही है, ए प्लस बी उसका क्यूब, अगर दो वैल्यूज़ प्लस हो रही हो तो उसका क्यूब कैसे आएगा, फर्स्ट का क्यूब प्लस सेकंड का क्यूब प्लस थ्री फार्मूले का first and second without any power multiply हो रही हैं, और फिर से ब्रैकेट जो है वो नीचे वाली हम उठा के यहाँ पे लिख देंगे। तो बेसिकली हमने इसको इसी तरीके से करना है। सबसे पहले आप यहाँ पे लिखेंगे टेकिंग क्यूब, यहाँ take cube of a plus four b, इसी का हमने क्यूब लेना है। तो नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करो, इसका होल में क्यूब लो, कभी भी आपने सेपरेट सेपरेट क्यूब नहीं लेना, ठीक है, जो वैल्यू गिवन है आपने उसी का क्यूब ले लेना। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट क्या है, ए, यहाँ पे फर्स्ट ए का क्यूब लिखा हुआ है, फर्स्ट का क्यूब, तो मैं क्या करूँगी, फर्स्ट मुझे ए नजर आ रहा है तो मैं फर्स्ट का क्यूब लिख दूंगी, फिर प्लस सेकंड का क्यूब है, आप चाहें तो आप ये वाला काम भी प्रो-, पहले कर सकते हैं या ये इस बी को भी आप पहले लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरह एक सीक्वेंस आ जाता है, इस वजह से मैं इसको इस तरीके से लिखती हूँ। प्लस बी का यानी कि जो सेकंड का क्यूब है, तो सेकंड हमारे पास यहाँ पे क्या मौजूद है, फोर बी, फोर बी सेकंड का क्यूब प्लस सेंटर लेंगे हम, क्योंकि प्लस यहाँ पे भी है तो यहाँ पे भी हम प्लस लगाएंगे। थ्री फार्मूले का first and second plus three फार्मूले का फर्स्ट हमारे पास है ए, सेकंड हमारे पास है फोर बी, विदाउट एनी पावर, ये आपस में तीनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं। ये तीनों जो हैं मैंने कंप्लीट कर दिए इसके अकॉर्डिंग। अब ये वाला काम रहता है ए प्लस बी, यानी कि जो हमारे पास वैल्यू गिवन है आपने उसको एज इट इज़ लिखना है इस पावर के अलावा, ठीक है। तो हमारे पास जो चीज़ गिवन है हमने वो लिख देनी है इस थ्री पावर के अलावा। अब मैं इसको फर्दर सॉल्व कर लेती हूँ, a cube as it is आ जाएगा, बिकॉज यहाँ पे कोई न्यूमेरिक डाटा नहीं है जिसको हम मल्टीप्लाई करें फर्दर तो हमारे पास आंसर आए। तो ये सिंपल एक वेरिएबल है तो आप इसको एज इट इज़ रहने दें। नेक्स्ट, अब मैं इसकी बात करती हूँ इन तीनों की। आप पहले इन तीनों को, अ, जो है वो कंप्लीट कर लें, इन तीनों को मल्टीप्लाई करें, फिर जो है वो आप फर्दर इसको अंदर ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई करें। प्लस थ्री ए फोर भी मल्टीप्लाई हो रहा है तो आप न्यूमेरिक डाटा ढूंढें, थ्री और फोर न्यूमेरिक डाटा है, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, ए और बी जो है वो एज इट इज़ आ जाएगा। अगर लेट करें कि बाहर हमारे पास कोई ऐसी वैल्यू होती जो सेम होती तो हम फर्दर क्या करते हैं उनकी पावर्स को ऐड करते, बट यहाँ पे दोनों सेम सेम है, अलग अलग हैं, इसलिए इनको एज इट इज़ रहने देंगे।
अच्छा, और ये जो हमारे पास ब्रैकेट थी ए प्लस फोर बी, मैंने इसको एज इट इज़ रहने दिया। अब ये जो थ्री है यानी कि सेकंड का क्यूब जो था उसमें हमारे पास अंदर दो वैल्यूज़ हैं, न्यूमेरिक वैल्यू है और एक हमारे पास वेरिएबल है। तो हम क्या करेंगे, इस पावर को अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस सेम नहीं होती, सेम पावर होती है तो हम उसको बाहर ले जाते हैं। जैसे कि अगर हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज़ हैं, डिफरेंट वेरिएबल्स हैं और उनकी पावर सेम है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं उनको एक दफ़ा लिख के अलग अलग और पावर जो है वो एक दफ़ा लिख देते हैं। तो अगर हमारे पास इस तरह मौजूद हो तो हम उसको इस तरह स्प्लिट आउट भी कर सकते हैं। तो मैं क्या करूँगी, फोर को जब मैं पावर दूंगी three, three four raised power three और बी रेस्ट पावर थ्री, थ्री को फोर के साथ भी कर दिया और बी के साथ भी कर दिया। अब नेक्स्ट टाइम में इसको सॉल्व करते हैं, ए क्यूब प्लस, अब ये जो हमारे पास पोर्शन है ना ये एक फॉर्म बन गई है, ठीक है, लेकिन वेरिएबल की वैल्यूज़ मौजूद नहीं है, इस वजह से हमें फील हो रहा है कि जैसे ये ज़्यादा है, लेकिन है ये एक वैल्यू है। तो आप क्या करोगे, एक वैल्यू को ब्रैकेट के अंदर फर्स्ट टर्म के साथ भी मल्टीप्लाई कर दोगे और सेकंड टर्म के साथ भी मल्टीप्लाई कर दोगे। ट्वेल्व को जब मैंने ट्वेल्व ए बी को जब ए से मल्टीप्लाई किया तो ट्वेल्व और यहाँ पे अंदर कोई न्यूमेरिक डाटा नहीं है तो सिंपल ट्वेल्व ही आ जाएगा। ए और ए सेम है तो इसका मतलब है अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस सेम होती हैं और वो मल्टीप्लाई हो रही हो तो हम उनकी पावर्स को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। यहाँ पे वन पावर है, यहाँ पे भी वन पावर है, दोनों मिलके ऐड होके टू हो जाएंगी। और बी एज इट इज़, क्योंकि फर्स्ट टर्म में हमारे पास बी नहीं था, सिर्फ ए था जो कि इसके साथ सॉल्व होकर यहाँ पे लिख दिया। अब ये जो हमारे पास एक बाहर वैल्यू नजर आ रही है उसको मैंने सेकंड वैल्यू के साथ भी मल्टीप्लाई करना है, सेकंड टर्म के साथ भी, यानी कि ट्वेल्व को मैं फोर से मल्टीप्लाई करूँगी, फोर टू ज़ा एट एंड फोर वन ज़ा फोर, यानी कि ट्वेल्व को जब फोर से मल्टीप्लाई किया तो फोर्टी एट, और ए बी को अब ई बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए एज इट इज़ और बी और बी जो है वो दोनों सेम है अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। फोर को थ्री टाइम किया यानी कि फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड सिक्सटीन को फिर से फोर किया तो सिक्सटी फोर हमारे पास आंसर आ गया और b cube as it is. अच्छा जी, जो हमारे पास थर्ड पार्ट है उसमें है अब three x plus two y, कुछ न्यूमेरिक वैल्यू भी हैं और कुछ वेरिएबल भी है। तो क्वेश्चन को पहले एज अ सोल्यूशन लिख लेते हैं और इसको अब फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जो है वो सॉल्व कर लेते हैं। फॉर्मूला क्या है हमारे पास, ए प्लस बी उसका क्यूब। अच्छा, तो हमने क्या करना है, क्यूब ले लेना है। तो मैं क्या करूँगी, इसको ब्रैकेट में क्लोज कर लूँगी और होल में यहाँ पे क्यूब यानी कि पावर में थ्री लिख दूंगी। तो अब इस वैल्यू को मैं ओपन करूँगी अकॉर्डिंग टू दिस फार्मूला। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट का क्यूब, अच्छा ये क्यूब है फर्स्ट का क्यूब, तो फर्स्ट हमें नजर आ रहा है थ्री एक्स, तो आपने यहाँ पे लिख देना है थ्री एक्स और उसका क्यूब। पहली वैल्यू पूरी हो गई। ये जो हमारे पास दूसरी यानी कि सेकंड वैल्यू है उसका भी क्यूब लिखा हुआ है, तो सेकंड वैल्यू यहाँ पे हमारे पास क्या है, टू वाई। तो मैं क्या करूँगी, टू वाई का भी होल में लिख दूंगी क्यूब। आपने कभी भी ये नहीं करना कि टू वाई और उसका क्यूब, ये गलत हो जाएगा, आप इस तरह बिल्कुल भी लिखिए मत लिखिएगा, आपने होल में ब्रैकेट में लिखना है, ठीक है। अब ये वाला पोर्शन पूरा करते हैं, plus three first and second, plus three First and second without any power. First हमारे पास है थ्री एक्स, सेकेंड हमारे पास है टू वाई, ठीक है। अभी मैंने सिर्फ और सिर्फ इतना पोर्शन जो है वो कंप्लीट किया, अभी हमारे पास ये वाला रहता है। तो उसमें क्या है, सिंपल आप क्या करो, इस पावर को इग्नोर करते हुए नीचे वाली वैल्यू को एज इट इज लिख दो ब्रैकेट के अंदर। तो मैं देखूंगी कि हमारे पास क्या चीज़ है, इस पावर को मैं इग्नोर करूंगी, अंदर बचेगा three x plus two y. अब फर्दर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस डिफरेंट हो, पावर एक हो, तो हम उसको बाहर लेके जा सकते हैं। इसी तरीके से जो है वो हम स्प्लिट स्प्लिट आउट भी कर सकते हैं, इस पावर को दोनों के साथ मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। थ्री, यहाँ पे कोई पावर नहीं थी तो वन, थ्री वन ज़ा थ्री, यानी कि three raise to power three and x raise to power three, दोनों के पावर जो है वो हमने थ्री दे दी। और टू के साथ भी हम यही काम करेंगे, जो सेकंड वैल्यू है थ्री जो है वो टू के पास भी चला जाएगा और वाई के पास भी चला जाएगा। अब इसकी बात करते हैं तो इसमें आपने इतना पहला इतना पोर्शन जो है ना वो पहले सॉल्व कर लेना है और जो भी बाद में वैल्यू आएगी उसको ब्रैकेट के अंदर भी सॉल्व कर लेंगे। तो न्यूमेरिक डाटा हम देखते हैं, न्यूमेरिक वैल्यू क्या क्या है, थ्री भी है, एक ये थ्री है, एक ये थ्री है और एक ये टू है। थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन टू ज़ा एटीन। एक्स और वाई जो वेरिएबल आपको अंदर नजर आ रहे हैं आपने उनको एज इट इज रहने देना क्योंकि इन पे कोई वर्किंग नहीं हो रही और ये मल्टीप्लिकेशन में ऐसे ही लिखे जाते हैं। और अंदर हमारे पास बचा है three x plus two y. Next हम इनको भी सॉल्व कर लेते हैं। थ्री रेज टू पावर थ्री का मतलब है कि थ्री को कितने टाइम मल्टीप्लाई करना है, थ्री टाइम। तो हम थ्री टाइम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेंटी सेवन मैं लिख दूंगी थ्री रेज टू पावर थ्री की जगह और x raise to power three as it is. अब इसकी बात करते हैं तो टू रेज टू पावर थ्री है तो इसका मतलब है अगर टू को कितने टाइम मल्टीप्लाई करना है, थ्री टाइम। टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट और y cube as it is plus. अब ये आपने एक वैल्यू कंसीडर करनी है और इसको आप अंदर वाली जो ब्रैकेट है उनके दोनों टर्म्स के साथ बारी बारी मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। प्लस अब 18 को जब थ्री से मल्टीप्लाई करूंगी तो हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पे हम मल्टीप्लाई भी कर लेते हैं। थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री वन ज़ा थ्री, फोर फाइव, फिफ्टी फोर, एटीन एक्स वाई मल्टीप्लाई होगा थ्री एक्स के साथ। आप चाहें तो आप यहाँ पे एक स्टेप इंक्रीज ये कर सकते हैं कि एटीन एक्स वाई मल्टीप्लाई का साइन और थ्री एक्स, फिर plus eighteen x y multiply two y, आप इस तरह भी कर सकते हो। मैं यहाँ पर डायरेक्ट कर रही हूँ। तो एटीन का जब मैंने थ्री से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आ गया fifty four. X y, x y ने मल्टीप्लाई होना है एक्स के साथ, तो हमारे पास एक ऐसा वेरिएबल है जो सेम है, तो मैं क्या करूँगी, अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस सेम हो और वो मल्टीप्लाई हो रहे हो तो हम उनकी पावर्स को ऐड कर देते हैं। तो उनकी पावर्स कोई भी नहीं थी तो वन वन मौजूद थी और वाई जो है वो एज इट इज़ आ जाएगा। नेक्स्ट एटीन एक्स वाई को प्लस एटीन एक्स वाई को मुझे सेकंड टर्म के साथ भी मल्टीप्लाई करना है, प्लस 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 एटीन को जब मैं टू से मल्टीप्लाई करूँगी थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स आ गया। और एक्स वाई जब मल्टीप्लाई होगा वाई के साथ तो हमने वेरिएबल देखना है कौन सा सेम है, वाई सेम है, एक्स एज इट इज आ जाएगा। तो अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस सेम होती है तो हम उनकी पावर्स को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो अगर मैं इसको सिंपल लिखूँ, आंसर हमारे पास आ गया, आप चाहो तो आप इसको ऐसे भी रहने दे सकते हो, मैं एक स्टेप इंक्रीज कर रही हूँ।
जो फोर पार्ट है हम वो देख लेते हैं, x square plus two y. अब यहाँ पे स्क्वेयरिंग पहले से ही आ गई है, ठीक है, इस चीज़ को हम कर लेते हैं, ये इतना मुश्किल नहीं है। सिंपल आपने क्या करना है, फॉर्मूला लिखना है और इसका क्यूब ले लेना है। तो क्यूब आपने अलग अलग वैल्यू का नहीं लेना, आप इसका होल का लोगे, इसलिए मैंने यहाँ पे ब्रैकेट अप्लाई कर दिया और अब मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी क्यूब, ठीक है। तो अब आप इसको according to this formula arrange करके इसको लिख सकते हैं। तो फर्स्ट हमारे पास क्या है, जैसे कि अगर हम देखें तो फर्स्ट का क्यूब है, तो सबसे पहले हम फर्स्ट ढूंढ लेते हैं। फर्स्ट क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर है। अब आपने ये बिल्कुल भी नहीं करना कि आप इस पावर को इग्नोर कर दो या इस पावर को इग्नोर कर दो, आपने इसको अंदर लिख देना है, इसको आप जो है वो फर्स्ट ही समझे, फर्स्ट एक्स स्क्वायर और उसका क्यूब, फर्स्ट का क्यूब प्लस अब ये सेकंड का क्यूब हमें नजर आ रहा है तो हम सेकंड भी देख लेते हैं। सेकंड क्या है, टू वाई, तो आप टू वाई का जो है वो क्यूब एज इट इज लिख दोगे, ठीक है। फर्स्ट का क्यूब मैंने लिख दिया, प्लस सेकंड का क्यूब लिख दिया, प्लस थ्री फॉर्मूले का फर्स्ट एंड सेकंड और ब्रैकेट के अंदर प्लस ए प्लस बी, ठीक है। अब हमें ये वाला पोर्शन बनाना है, प्लस थ्री फॉर्मूले का फर्स्ट एंड सेकंड। तो फर्स्ट हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर, ठीक है। आप इसके अंदर ही आप देखोगे, इधर आप देखोगे तो कंफ्यूज हो जाएगा, हो जाओगे आप। सेकेंड, फर्स्ट एंड सेकेंड लिख दिया। अभी मैंने इतना काम कर लिया है, अब मुझे करना है ये वाला काम, जो कि किस तरीके से है, इस पावर को इग्नोर करके जो नीचे वैल्यू लिखी हुई है वो सारी की सारी अंदर लिख देंगे। तो इसी तरीके से मैं इसको इग्नोर कर रही हूँ, बाकी जो वैल्यू है वो मैं नीचे एज इट इज़ लिख रही हूँ, ठीक है। अब हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। अब देखें अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल, जब हमारे पास एक ही बेस मौजूद हो, एक अंदर पावर हो, एक बाहर पावर हो, तो हम क्या करते हैं, उन दोनों पावर्स को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। टू थ्री ज़ा सिक्स प्लस, अब मैं इतने वाले वैल्यू को जो है वो सॉल्व करूंगी, या आप चाहो तो आप ये वाला सॉल्व कर लो। जैसे कि अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल हम इस पावर को दोनों के साथ दे देंगे, ठीक है, दोनों को दे देंगे ये पावर। अब इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, न्यूमेरिक डाटा हमें थ्री नजर आ रहा है, टू नजर आ रहा है, थ्री टू ज़ा six, x square as it is and y as it is, ठीक है। यहाँ पे हमने एक्स स्क्वायर को जो है वो इतना उसको देखना नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, ये डिफिकल्ट नहीं है, बहुत आसान है, बस आपने एक थोड़े मेथड से इसको लेकर चलना है जिस मेथड से हम इसको पहले करते आ रहे हैं, ठीक है। तो ये मैंने जब हमने मल्टीप्लाई किया तो इतना आ गया, बाकी हमारे पास अंदर बचा x square plus two y, x six as it is. देखें इसको मल्टीप्लिकेशन हमने की ना, इसका जो भी मेथड अप्लाई हो रहा था, ला अप्लाई हो रहा था, हमने वो लगाया यहाँ पे। अब अकॉर्डिंग टू वैल्यू, यानी कि हमने क्या करना है, इतने पोर्शन को ही आप एक कंसिडर करें और इस एक को आपने पहले मल्टीप्लाई कर देना है फर्स्ट टर्म के साथ। तो हम फर्स्ट टर्म से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सिक्स एक्स स्क्वायर ने वाई ने मल्टीप्लाई होना है एक्स स्क्वायर के साथ, तो कोई न्यूमेरिक डाटा नहीं है तो सिक्स एज इट इज आ जाएगा, और एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर। अब अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल जब हमारे पास बेसिस सेम हो और वो मल्टीप्लाई हो रहे हो तो हम उनकी पावर्स को क्या कर देते हैं, ऐड। तो ये टू ये टू में ऐड होकर क्या हो जाएगा, फोर, और वाई एज इट इज, क्योंकि वाई के अंदर कोई वैल्यू फर्स्ट टर्म में नहीं है। Plus six x square y जब मल्टीप्लाई होगा दूसरी टर्म के साथ, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, एक्स स्क्वायर वाई ने मल्टीप्लाई होना है वाई के साथ, तो x square as it is आ जाएगा क्योंकि अंदर सेकंड टर्म में एक्स नहीं मौजूद है, ठीक है, और वाई वाई मौजूद है, तो हम क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंशियल रूल इनकी पावर को ऐड कर देंगे। टू रेज टू पावर थ्री यानी कि थ्री को हम, टू को हम थ्री टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आएगा और वाई क्यूब जो है वो एज इट इज़ आ जाएगा। अच्छा, जो क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स है ये आपने खुद से सॉल्व आउट करना है और मुझे इंस्टाग्राम पे आप पिक सेंड करें इसकी और मैं फिर बताऊंगी कि ये करेक्ट है कि नहीं। सबसे पहले आपने इनसे आपने सारा इसे समझ लेना है कि ये किस तरीके से मैंने किया है और बाकी ये दो क्वेश्चन भी जो फाइव और सिक्स हैं ये भी सेम इसी मेथड से होना है, इसी मैकेनिज्म से होना है। तो आप जो है वो जल्दी से जाके इसको सॉल्व आउट करें और मुझे इंस्टाग्राम पे जो है वो इसकी पिक सेंड करें।